नमस्कार दोस्तों, स्वागत है STG NEWS के चैनल में। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे साथ अभी लाइव बने हैं वशिष्ठ सिंह जो JDU के विधायक हैं करगहर विधानसभा से। आप पहले तो स्वागत है वशिष्ठ जी, आप आए हमारे चैनल पे। तो कि 2015 के बाद जीएनएम की कोई बहाली नहीं हुई है, निकली है वैकेंसी 2019 में निकली थी 9130, जिस पर आज ही खबर निकली है कि 7500 कर दिया गया है। तो आप कह रहे हैं कि मेडिकल कॉलेज खुल गई, नर्स की बहाली नहीं है, डॉक्टर की बहाली नहीं है।
अच्छा, एक बात एक बात सुनिए सुनिए। सुनिए सुनिए
हाँ हाँ बताइए।
सुनिए, मैं बता रहा हूं कि आज इस बात को आप इसीलिए कह रहे हैं।
हम्म तीस का बेड है सर, गांव जो है एक हजार नौ सौ संतानवे गांव है सर रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, उसके अकॉर्डिंग तीस बेड से।
मैं बता दूं मैं बता दूं कि ये प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर 30 बेड के हॉस्पिटल 5 करोड़ के लागत से और सारी उसमें सिस्टम, ये मामूली बात नहीं है। अगर और अन्य कहीं प्रखंड में देखिएगा तो नहीं मिलेगा।
अच्छा अच्छा, आपको नहीं लग, हाँ हाँ।
प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की मैं बात कर रहा हूं। और मैं 5 साल का विधायक हूं, मैं 5 साल का विधायक रहते हुए मैंने ये काम किया हूं। ये मैं प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की मैं बात कर रहा हूं, ये मैं सदर अस्पताल की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मैं अनुमंडल अस्पताल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सामुदायिक अस्पताल की बात नहीं कर रहा हूं, ये प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की मैं बात कर रहा हूं।
सर,
कितने के लागत से भवन बनवाए हैं, 30 बेड का हॉस्पिटल बना है, उसमें डॉक्टर की नियुक्ति हो रही है, सारी व्यवस्था हो रही है, पोस्टिंग हो रही है।
सर तेजस्वी यादव फिर क्यों आप लोगों के आरोप लगाते हैं कि फाइल डॉक्टर इनके बीच घूम रही है?
सवाल है कि जिसको काम नहीं करना है वो आरोप न लगाएगा।
सर पंद्रह साल के बोल रहे हैं, पंद्रह साल से आपने भी काम किया है, कह रहे हैं, साफ कह रहे हैं कि ये सरकार कुछ भी नहीं की, ना कोरोना पर कुछ की, ना बाढ़ पर कुछ की।
बैठल बैठल तो कोई काम है नहीं, कोई ये तो जन ये तो जनता न बताएगी। क्यों चिल्ला रहे हैं?
सर कह रहे हैं कि वर्चुअल रैली हो रही है, आपने विधानसभा में स्टेटमेंट सुना होगा आपने कि
सुना जाए, सुना सुना जाए ना, क्यों चिल्ला क्यों चिल्ला रहे हैं? नहीं होगा चुनाव, नहीं होना चाहिए चुनाव, क्यों? उनको डर है, भय है कि 15 साल में उनके पिताजी और माताजी का जो शासन था उसमें कुछ काम नहीं हुआ, कुशासन की सरकार थी। उन्होंने खुद स्वीकार किया कि भूल जाओ कुशासन काल, अब ऐसा गलती हम नहीं करेंगे। हम उस समय कम उम्र के थे, वो तो माफी मांगते घूम रहे हैं। और 15 साल में नीतीश कुमार जी का जो शासन है बेमिसाल है। काम किया है मुख्यमंत्री जी ने, सभी क्षेत्रों में काम किया है। नीतीश कुमार जी केवल परिवार के, अपने परिवार के लिए नहीं काम किया है, समाज के हर वर्गों के लिए काम किया है, गरीबों के लिए काम किया है, शोषितों के लिए काम किया है, मजदूरों के लिए काम किया है, किसानों के लिए काम किया है, व्यवसायियों के लिए काम किया है, हर क्षेत्र में काम किया है।
वशिष्ठ जी आप मानते हैं कि स्वास्थ्य में उनका काम हुआ है, स्वास्थ्य में देखिए बाकी चीजों को छोड़िए, हाँ बताइए।
और सबसे सुना जाए, सुना जाए, सुना जाए, सुना जाए, और सबसे सबसे बड़ा काम मुख्यमंत्री जी ने किया कि जहां बिहार में दिन दहाड़े लूट हत्या होती थी, अपहरण होती थी, आज बिहार सरकार के नेतृत्व में, सुशासन की सरकार में कानून का राज स्थापित है। इसलिए आज बिहार में क्राइम कम है और अमन चैन शांति से लोग अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात।
सर क्राइम की बात करते हैं तो तकिया में एक लड़का आपके आपके ही विधानसभा यानी करगहर के आसपास के लड़का था, जिसको
जांच चल रही है, जांच चल रही है, उसका भी जांच चल रही है,
उनके पिताजी का हमने इंटरव्यू किया था कि पुलिस टाल मटोल कर रही है।
उसका भी जांच चल रहा है, जिला प्रशासन भी, जिला पुलिस भी काम कर रही है और सीआईडी के माध्यम से भी उसका जांच चल रहा है।
अच्छा बशीर जी, आपको आपको नहीं लगता कि स्टाफ नर्स की आपके क्षेत्र में या फिर बिहार में कमी है?
और जो दोषी होगा उसको पकड़ा जाएगा।
आपको लगता है कि नहीं, या फिर लगता है कि नहीं सब कुछ ठीक है?
जितना भी देखिए, समय के हिसाब से आवश्यकताएं बढ़ती जाती है।
हम्म हम्म।
पहले जब शासन में अस्पताल में न रुई रहता था, न सुई रहता था, न, न कोई एक दवा मिलती थी। आज सब कुछ मिल रहा है, फिर भी लोगों की उम्मीद बढ़ती जा रही है। लोग चाहते हैं कि और अच्छा से अच्छा व्यवस्था हो और सरकार उस पर पालन कर रही है, व्यवस्था में और सुंदर बनाने की प्रयास कर रही है। क्या नहीं हो रहा है भाई? पांच गो मेडिकल कॉलेज बिहार में खुला, कह रहे का काम नहीं हो रहा है। एम्स पटना में हुआ, आईजीआईएमएस में इलाज हो रहा है। हम लोग एमएलए हैं, इसके बावजूद भी जब हम लोग को या हमारे हम लोग के परिवार को कोई परेशानी होती है तो हम लोग जाकर के आईजीआईएमएस में इलाज कराते हैं और पीएमसीएच में इलाज कराते हैं। प्राइवेट अस्पताल में हम लोग नहीं इलाज कराते हैं, इसलिए उससे ज्यादा हम लोग को सरकारी अस्पताल में इलाज बढ़िया होता है। पांच पांच मेडिकल कॉलेज, हर जिला में नर्स नर्स का ट्रेनिंग सेंटर, हर जगह जीएनएम की पढ़ाई, कह रहे हैं कि काम नहीं हुआ है। अरे विपक्ष का काम है केवल हल्ला करना, हल्ला कर रही है, करने दीजिए, उससे क्या मतलब है।
विमल आप बशीर जी बशीर जी आपको बता दूं कि 2015 के बाद जीएनएम की कोई बहाली नहीं हुई है।
हम हम लोग हल्ला करने वाले नहीं है, हम लोग काम करने वाले हैं।
निकली है वैकेंसी 2019 में निकली थी 9130, जिस पर आज ही खबर निकली है कि पचहत्तर सौ कर दिया गया है। तो आप कह रहे हैं कि मेडिकल कॉलेज खुल गई, नर्स की बहाली नहीं है, डॉक्टर की बहाली नहीं है।
अच्छा, एक बात एक बात सुनिए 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 सुनिए
हाँ हाँ बताइए।
सुनिए, मैं बता रहा हूं कि आज इस बात को आप इसीलिए कह रहे हैं कि मैंने तेजी से और बहाली होना चाहिए।
हम्म हम्म,
और जब यहाँ कोई इंस्टीट्यूट कोई इंस्टीट्यूट ही नहीं था तो लोग पढ़ते ही नहीं थे, तो पढ़ते नहीं थे तो फिर बहाली की बात कहां से आती थी।
बिल्कुल। हम्म।
अब तो लोग अधिक संख्या में पढ़ रहे हैं, एएनएम की पढ़ाई कर रहे हैं, जीएनएम की पढ़ाई कर रहे हैं, तो जो जो छात्र पढ़ेगा वो नौकरी ढूंढेगा और हमारी सरकार नौकरी दे रही है और आगे भी देगी।
जो सर आपके यंग लड़के हैं, भरोसा नहीं है। मंगल पांडे के बयान हमेशा गलत होते गए हैं मार्च से, और लास्ट स्टेटमेंट इन्होंने दिया है अभी विधानसभा में कि ये इस महीने में यानी सितंबर यानी सितंबर तक बहाली कर ली जाएगी। वशिष्ठ जी को लगता है कि हो जाएगा?
एकदम बहाली होगा भाई, सब सिस्टम से सरकार काम कर रही है। कोनो घर का सौंजा नहीं ना है कि जब मन में आएगा सब कर लीजिएगा, उसका सब सिस्टम होता है सरकार की व्यवस्था को बनाने में, सारी प्रक्रियाएं पूरी करनी पड़ती है।
स्टूडेंट के अंदर नाराजगी है कि सरकार टाल मटोल कर रही है, कल जाकर वो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं एएनएम, जीएनएम और फार्मासिस्ट के सारे लोग।
ये सब गलत बात है, ये सब गलत बात है, ये सब गलत अफवाह है, संतोष नहीं है, संतोष सब लोगों को है।
नहीं सर, कल आई है हमारे पास, सब मीडिया में है, हमने चलाई है खबर को।
अब तो, अब तो अच्छा ये बताइए ना, एक घर के मुखिया, घर के जो अभिभावक होता है, गार्जियन होता है, अपने पूरे परिवार को नहीं संतुष्ट कर पाता है, तो ये तो सरकार है और उसकी बहुत बड़ी लंबी चौड़ी उसकी जनसंख्या है, और उस जनसंख्या को सब लोगों को संतुष्ट करना ये संभव है क्या? फिर भी हमारे नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी प्रयास करते हैं कि अधिक से अधिक लोगों को सुविधा मुहैया कराया जाए और अधिक से अधिक लोगों को खुश रखा जाए।
यानी बशीर जी मान रहे हैं कि अभी भी कमी है, 12 करोड़ की जनसंख्या है, उसके हिसाब से अभी स्वास्थ्य के हालात खराब हैं अभी भी, और इसमें सुधार करने की गुंजाइश है।
एकदम भरपूर हमारी सरकार स्वास्थ्य विभाग में काम कर रही है, उसका डेवलपमेंट कर रही है, और मैं समझता हूं कि आगे भी हमारा ये सिलसिला जारी रहेगा और बिहार की जनता का हम लोग सेवा करते रहेंगे, उनका इलाज करने का भरपूर व्यवस्था करते रहेंगे।
आपसे एक क्वेश्चन लेना चाहूंगा बशीर जी, जैसा कि आप सासाराम में गए थे, कोई बाईपास का शिलान्यास था, वहां क्रेडिट किसको लेना चाहिए, अशोक विधायक जी को लेना चाहिए या बशीर जी को?
देखिए, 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 देखिए,
अशोक विधायक जी कहते हैं कि मेरे क्षेत्र में बशीर जी आकर क्रेडिट कैसे ले सकते हैं?
मैं का, मेरा बात का उसमें आप जब सवाल छेड़ दिए, वो तो सवाल अब समाप्त हो गया था, लेकिन छेड़ दिया तो मैं बता देता हूँ। क्रेडिट कौन लेगा इसका कोई मामला नहीं है। मैं क्रेडिट में विश्वास नहीं करता हूं, मैं काम में विश्वास करता हूं, मैं सेवा में विश्वास करता हूं। वो मामला जो था, मैं पहला बात तो जान लीजिए कि मैं सासाराम के जिला मुख्यालय में ही रहता हूँ। अभी भी आपसे जब मैं बात करता हूं तो मैं सासाराम में ही हूँ।
बिल्कुल
और जब जिला मुख्यालय में हम लोग को रहना होता है तो जिला मुख्यालय में जो समस्या है उस समस्या पर भी हमारी नजर रहती है। और सासाराम का जो जाम का समस्या था, न केवल सासाराम नगरवासी का था, न केवल सासाराम विधानसभा के लोगों का था, बल्कि पूरे जिलावासियों का था वो समस्या। एक तरफ से दूसरे तरफ पार करने में दो घंटे ढाई घंटे लग जाते थे फोर व्हीलर गाड़ी से। दो दो घंटा, एक एक घंटा, दो दो घंटा, ढाई घंटा हमारे बच्चे लोग स्कूल के बस में तड़पते रहते थे। ये सारी व्यवस्था, सारी चीजें हमारे आंख से देखा हुआ चीज है। तो जब सोलह, बाईस, बाईस तारीख था और सोलह बरस, सोलहवां था साल, क्योंकि हम लोग अभी चुनाव जीत करके आए ही थे, तो सासाराम में कलेक्टरिएट में डीआरडीए के, डीआरडीए के सभागार में माननीय मुख्यमंत्री जी के अध्यक्षता में एक बैठक हुई थी।
और उस बैठक में दो जिला के प्रतिनिधि लोग आए थे और दो जिला के पदाधिकारी भी थे, रोहतास और कैमूर। उस बैठक में मैंने इस बात को उठाया कि माननीय मुख्यमंत्री महोदय, सबसे अगर इस जिला का बड़ा समस्या है सासाराम शहर में जाम की, इस जाम को निजात दिलाने के लिए हमारा आपसे अनुरोध है, मांग है कि सासाराम के चारों तरफ से रिंग रोड का निर्माण कराया जाए। जब तक रिंग रोड का निर्माण नहीं होगा तब तक सासाराम का जाम समाप्त नहीं होगा। और यह जाम केवल सासाराम शहरवासी के लिए नहीं परेशान करता है, बल्कि पूरे जिलावासियों को परेशान करके रख देता है। कोई भी जिला के लोग आते हैं इलाज कराने के लिए या मार्केट करने के लिए, खाद ले जाने के लिए, बीज ले जाने के लिए या किसी भी काम से, तो उनको दो दो घंटे इस साइड से उस साइड जाने में लगता है। मुख्यमंत्री जी ने इस सवाल को, ये सवाल मैंने उठाया था, ये सवाल अशोक जी ने उठाए थे।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल।
और अगर मैं आज भी चुनौ, सुनिए, आज भी मैं चुनौती देता हूं कि अगर प्रपोजल में कहीं है उनके पास क्षमता तो दिखा दें, और मैं रखा हूं, और मैं अपना चिट्ठी नहीं, जो मुख्यमंत्री सचिवालय से जो चिट्ठी है वो मेरे पास चिट्ठी है कि मैंने क्या सवाल किया था और वहां के विधायक जी ने क्या सवाल किया था। सवाल मेरा था, डिमांड मेरा था, ये इसका प्रूफ है मेरे पास, उनके पास कोई प्रूफ नहीं है।
तो
हाँ, रही बात कि नहीं नहीं, रही बात क्रेडिट लेने का, तो ठीक है, सासाराम शहर में का वो एमएलए है, वो क्रेडिट लेते रहे, उससे हमको क्या लेना देना, उसे हमको कोई मतलब नहीं है। कौन हमको सासाराम से चुनाव लड़ना है क्या कि हम क्रेडिट के होड़ में हैं? हम क्रेडिट के होड़ में नहीं है, हम नीतीश कुमार के सिपाही हैं, हम विकास में विश्वास रखते हैं, हम समस्या को निदान में विश्वास रखते हैं, हम क्रेडिट में विश्वास नहीं रखते हैं। मैं आज भी चुनौती देकर कह रहा हूं, जो सवाल मेरा था और इसका मेरे पास प्रूफ है, उनके पास कोई प्रूफ नहीं। फिर एक साल के बाद जब मुख्यमंत्री जी यात्रा में आए, सुना जाए, फिर मुख्यमंत्री जी जब यात्रा में आए तो फिर उस सवाल को कंप्लायंस करने के लिए मैंने उठाया।
लास्ट, हाँ हाँ,
तर्क हुआ उस विभाग के पीडब्ल्यूडी के सेक्रेटरी अमृतलाल मीणा से, और इसके बाद अंतिम मुहर लगा 30 दिसंबर को पटना में प्रमंडलीय जो बैठक हुआ मुख्यमंत्री जी का अध्यक्षता में, उसमें उप मुख्यमंत्री मोदी जी भी थे, सारे विभाग के सेक्रेटरी थे, प्रधान सचिव थे और पटना प्रमंडल के सारे एमएलए थे। उस बैठक में फिर मैंने बोला कि अभी तक सर इस मामला का कंप्लायंस नहीं हुआ। तब उन्होंने कहा कि अभी पीडब्ल्यूडी के सेक्रेटरी ने बोला कि अभी तक से सिंचाई विभाग से एनओसी नहीं आया है, क्योंकि सिंचाई विभाग का नहर का रोड था, जो रोड बनना था वो नहर के से होकर के गुजरना था। हमने कहा कि वो आ गया है, आप गलत बोल रहे हैं, आप फेंकिए मत सिंचाई विभाग पर, ये जो लेट हो रहा है वो आपके चलते हो रहा है। तब उसके बाद अशोक जी ने पीछे से उस बात पर बोला कि नहीं जल्दी कराइए और आप गलत बोल रहे हैं, आप लेट कर रहे हैं।
अच्छा बशीर जी, आपसे लास्ट क्वेश्चन सुनूंगा, आपसे लास्ट क्वेश्चन, आप, आप जो, हाँ हाँ,
क्या बात करते हैं हमें जीवन में। मैं सुनिए सुनिए, मैंने सुनिए सुनिए सुनिए, मैं मैं कभी भी चाहे राजनीतिक जीवन में रहूं या सामाजिक जीवन में रहूं या व्यक्तिगत जीवन में, मैं झूठ में विश्वास नहीं करता। मैं सत्य के बुनियाद पर हूं और मेरी यही पूंजी है कि मैं सत्य के रास्ते पर चलता हूं और यही मेरी सबसे बड़ी ताकत है, यही मेरी सबसे बड़ी पूंजी है।
बशीर जी, आपसे लास्ट क्वेश्चन लूंगा कि जैसे कि आप करगहर प्रखंड में, कोचस प्रखंड में तमाम जगह पर रोड का शिलान्यास कर रहे हैं, ये सिर्फ शिलान्यास है, जनता के विश्वास दिलाएंगे कि ये कब तक काम पूरा हो जाएगा या फिर एक जुमला है?
कोई दम नहीं है उनको सामने। अरे भाई, काम चल रहा, शिलान्यास नहीं है, शिलान्यास होता है पीछे से काम लगता ठीक है।
काम लग गया है।
मैंने एक सौ मैंने एक सौ सात सड़क मान M M G S Y यानी मुख्यमंत्री ग्रामीण सड़क, और उसमें कुछ सड़कें नाबार्ड के योजना से मैंने एक सात एक सौ सात सड़क का निर्माण कराया है, प्रशासनिक स्वीकृति कराया है।
हम्म हम्म।
उसमें मैं समझता हूं कि 20 से 25 सड़क में अभी काम नहीं लगा है बरसात के चलते और कोरोना के चलते विलंब हुआ लॉकडाउन में, और तब तक बरसात आ गया। नहीं तो मैं समझता हूं कि उसमें से 80-85 से ज्यादा सड़कों में काम लगा हुआ है। किसी का काम पूरा हो गया नहीं, सुन लीजिए, सुनिए,
बशीर जी, आपसे लास्ट क्वेश्चन, आप अपने क्षेत्र के मेडिकल के बारे में लोगों को जनता का आश्वासन दीजिए कि क्या क्या सरकार कर रही है।
सुनिए सुनिए, शिलान्यास के बारे में जो पूछे हैं तो उसमें 80 से 85 सड़कों में काम चल रहा है, कुछ काम फाइनल हो चुका है, रोड बन के तैयार हो चुका है, कुछ काम अभी आधा बना हुआ है, कुछ में मिट्टी का वर्क हुआ है, कुछ में और काम हुआ है।
हाँ
और मैं समझता हूं कि 20 से 25 सड़कें ऐसे हैं जिनमें अभी काम नहीं लग पाया है बरसात के मौसम के कारण। जैसे ही बरसात खत्म होगा उन सभी रोडों में काम लग जाएगा।
बशीर जी, आप लास्ट, हाँ लास्ट मैसेज दे दीजिए ऑडियंस को कि विश्वास की स्वास्थ्य को लेकर एक मैसेज दीजिए ऑडियंस को जो जनता देख रही है, आप आश्वासन दीजिए।
मैं शिलान्यास नहीं करता हूं, मैं शिलान्यास केवल नहीं करता हूं, क्रियान्वयन मैं दे दूंगा, दे दूंगा। मैंने, मैं बता रहा हूं कि मैं केवल शिलान्यास नहीं बल्कि उस, उस सड़क का क्रियान्वयन भी कराता हूं।
हाँ लास्ट मेडिकल पर बोल दीजिए, स्वास्थ्य पर बोल दीजिए कि क्या आश्वासन दे रहे हैं, जो कोरोना के लेकर लोगों के डर है, थोड़ा बोल दीजिए इसके बारे में।
देखिए, एक बात मैं बता देता हूं, ये कोरोना जो महामारी है ये केवल बिहार में नहीं है, केवल हिंदुस्तान में नहीं है, पूरे विश्व के 200 देश में ये महामारी फैला हुआ है।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
और इसमें सबसे बड़ा चीज यही है कि हम और आपको बिना काम के घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। निकले तो मास्क लगा के निकले और मास्क लगाने के बाद गमछा रखे रहें, इसके बाद हाथ धोते रहें, कभी जरूरत पड़ गया तो सैनिटाइजर भी कर लीजिए। और अपने को खुद सुरक्षित रखना है, अपने परिवार को सुरक्षित रखना है, यह भावना अपने दिल में हम लोगों को पहले तो बैठाना पड़ेगा। और जब इतना मन में बात हम लोग को आ जाएगा तो निश्चित तौर पे धीरे धीरे कोरोना समाप्त हो जाएगा। वैक्सीन निकल रहा है, वैक्सीन सुना जाए, वैक्सीन का भी पहला ट्रायल बिहार में एम्स हॉस्पिटल में पहला ट्रायल हुआ 27 लोगों पर, वो ट्रायल सफल हुआ।
बिल्कुल।
दूसर का डोज दे दिया गया है, अगर दूसर का भी सफल हो जाएगा तो फिर तीसर का डोज दिया जाएगा, इसके बाद एक बहुत बड़ी उपलब्धि मिल जाएगी। इसलिए घबराना नहीं है, हमारे सरकार सभी क्षेत्रों में काम कर रही है और अस्पताल में भी और स्वास्थ्य विभाग में भी काम कर रही है। सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर सुने जाए, सभी प्राथमिक से प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर एंटीजन किट्स के माध्यम से और अन्य जो भी माध्यम है सभी माध्यम से जांच हो रही है।
वशिष्ठ जी, हाँ हाँ।
अनुमंडल स्वास्थ्य केंद्र पर जांच और इलाज दोनों चल रहा है। जिला हेडक्वार्टर में सदर अस्पताल में जांच और इलाज दोनों चल रहा है। निजी अस्पताल को भी में भी कुछ इलाज करने के लिए हमारी सरकार ने निर्देश दिया है, डीएम के रेख में देख रेख में हो रहा है। और सबसे ज्यादा मैं बता दूं कि 8,500 करोड़ कोरोना में हमारी सरकार ने जनता को
हम्म।
सहयोग करने के लिए, इसका इलाज करने के लिए खर्च की है। 21 लाख से ज्यादा लोगों को जो श्रमिक बाहर में फंसे हुए थे उनके खाते में एक एक हजार रुपया डालने का हमारी सरकार ने काम किया। मुफ्त में राशन देने का भी काम किया है। बहुत लोगों को, हमको लगता है कि 23 लाख लोगों को नया राशन कार्ड बनाया गया है। सभी जगहों पर काम हो रहा है और अस्पताल पे भी काम हो रहा है। हमारे मुख्यमंत्री जी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, हमारे स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे जी भी उसका मॉनिटरिंग कर रहे हैं। पीपी किट पहन करके उस वार्ड में जा रहे हैं, कोरोना वार्ड में जाकर के उसका भ्रमण कर रहे हैं। डॉक्टर को निर्देश दिया गया है कि आप इलाज करिए, बढ़िया से देख रेख करिए। ये सब हो रहा है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है। हम अपने क्षेत्रवासियों से और बिहार की जनता से यही अनुरोध करना चाहता हूं, इस विकट परिस्थिति में कोरोना महामारी को हराना है तो घर से बिना काम के न निकले, निकले भी तो मास्क का इस्तेमाल करें, गमछा का इस्तेमाल करें और 2 गज 3 गज की दूरी बनाए रखें। आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, आपका परिवार स्वच्छ रहेगा और सुरक्षित रहेगा। यही मैं आपसे कहना चाहता
वशिष्ठ जी, आप आए STG NEWS चैनल पर, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हूं। आपको भी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। आपने।